नमस्कार, आप देख रहे हैं News24, आपके साथ मैं हूं रवि ठाकुर। शुरुआत करते हैं आज की दो बड़ी खबरों से। देश की राजधानी Delhi में Delhi एयरपोर्ट से खबर आई है, जिसमें तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से Congress नेता प्रवक्ता Pawan Khera को रायपुर जाने से रोक दिया गया, प्लेन से उतार दिया गया, जिसके बाद तमाम कांग्रेसी कार्यकर्ता फ्लाइट के सामने बैठ गए और विरोध प्रदर्शन करने लगे। और दूसरी तस्वीर भी देश की राजधानी Delhi की है, सड़कों की है, जहां पर बीजेपी आम आदमी पार्टी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रही है और Delhi के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के इस्तीफे की मांग कर रही है। कल गृह मंत्रालय की तरफ से स्नूप गेट मामले में केस दर्ज करने की अनुमति दे दी गई थी, जिसके बाद बीजेपी लगातार मनीष सिसोदिया के ऊपर, आम आदमी पार्टी के ऊपर हमलावर हो गई है। ये दो तस्वीरें आप देख सकते हैं किस तरह से देश की राजधानी Delhi में आज सियासी घमासान देखने को मिल रहा है। एक जगह बीजेपी और आम आदमी पार्टी आमने सामने है और दूसरी तरफ बीजेपी और Congress.
मुझे कहा गया आपका सामान दिखवाना है, मैंने कहा मेरे पास तो कोई सामान है ही नहीं, हैंडबैग है। बोले नहीं एक बार आप आइए, कुछ कंफ्यूजन है। नीचे आया तो कहा कि आप नहीं जा सकते, अभी डीसीपी आएंगे आपसे मिलने। मुझे खुद नहीं मालूम, पिछले 20 मिनट से डीसीपी की इंतजार कर रहे हैं। क्या नियम है, क्या कानून है, क्यों मुझे रोका जा रहा है, मुझे नहीं मालूम।
तो आप देख रहे थे Pawan Khera को सुन रहे थे, वो अभी तक यही कह रहे हैं कि मुझे नहीं मालूम मुझे किस वजह से रोका गया है, मैं फ्लाइट में बैठा हुआ था, मुझे पुलिस के कुछ जवान आते हैं, वो कहते हैं कि आपको उतरना होगा, आपके सामान की तलाशी होगी, आपसे डीसीपी मिलेंगे, तब तक उन्हें रोक दिया गया। उनका यह कहना है कि मुझे यह वजह भी नहीं बताई गई है कि किस वजह से यहां पे मुझे रोका गया है। अभी तक assam police, Delhi Police किसी तरह से कोई स्पष्टीकरण सामने नहीं आया है। और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं Congress के तमाम कार्यकर्ता जो इस अधिवेशन में हिस्सा लेने के लिए जा रहे थे वो भी एयरपोर्ट पे विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। और ये दूसरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं देश की राजधानी Delhi की। ये दो तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरह से आज सियासी संग्राम और सियासी घमासान लगातार देखने को मिल रहा है। तमाम दिग्गज नेता, सुप्रिया वहां पर हैं, रणदीप सुरजेवाला वहां पर मौजूद हैं। अधिवेशन में हिस्सा लेने के लिए ये तमाम नेता रायपुर के लिए रवाना हो रहे थे, लेकिन बीच में ये घटनाक्रम हो जाता है जिस पर ये पूरा बवाल, हंगामा और विवाद देखने को मिल रहा है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.